Patna के पास एक बड़ी लूट की घटना को डेढ़ दर्जन अपराधियों ने अंजाम दिया और यह लूट की घटना हाई प्रोफाइल माने जाने वाली दिल्ली कोलकाता दुरंसो Duranto एक्सप्रेस में हुई। तो आइए जानते हैं क्या है पूरा मामला। तो हाय गाइस, स्वागत है आपका एक नए ब्लॉग में। तो दोस्तों, आपने कभी न कभी रेल या train से सफ़र तो ज़रूर किया होगा, लेकिन सफ़र कभी-कभी इतना ख़तरनाक भी हो सकता है। तो आइए इसकी बानगी देखते हैं, क्योंकि रविवार की रात नई दिल्ली से kolkata जा रहे लोगों को यह नहीं पता होगा कि ये yatra उनकी ज़िंदगी का सबसे डरावनी yatra साबित होने जा रही है। बात करें दिल्ली से kolkata जाने वाली बारह दो सौ चौहत्तर howrah duranto express की, तो रविवार की रात तड़के लगभग तीन चार बजे के आसपास जैसे ही train patna से आगे बढ़ी तो बख्तियारपुर से पहले सालिमपुर स्टेशन पड़ता है। वहाँ पे एकाएक किसी ने चैन पुलिंग की तो कई सारे यात्रियों की आंखें खुली। उन्होंने पाया कि बाहर काफ़ी शोर शराबा हो रहा है। तभी 18 से 20 हथियारबंद लोग train में सवार हुए और सवार होते ही उन्होंने लूटपाट शुरू कर दी। उन्होंने यात्रियों के और महिलाओं के पर्स, मोबाइल, गहने तथा अन्य कीमती सामान लोगों को बंदूक की नोक दिखाकर लूट लिया और वारदात को अंजाम देने के पाँच मिनट के ही अंदर ही सारे बदमाश train से उतरकर भाग गए। जैसा कि उनमें से एक यात्री ने बताया कि patna में सारे जीआरपी के जवान उतर गए थे और उन्होंने उतरते समय मोबाइल और चार्जर छुपाने को कहा था, तो इससे जीआरपी पर भी सवालिया निशान खड़ा हो गया है। वैसे पुलिस के अधिकारी और जीआरपी के जवान इस मामले की संज्ञान में लेते हुए आरोपित आरोपियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की बात कही है। तो दोस्तों, यही था पूरा मामला। उम्मीद है इस ब्लॉग से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। तो मिलते हैं एक नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।